fitkari में सिर्फ ये चीज़ें मिलाएं, महंगे ट्रीटमेंट और महंगी क्रीमों से छुटकारा पाएं। चाहे आपके चेहरे के ऊपर झुर्रियाँ हों या फिर आपके हाथों पर झुर्रियाँ हों या आपके चेहरे के ऊपर स्याह दाग धब्बे छाइयाँ हों, मिनटों में गायब हो जाएंगी। रंग आपका गोरा हो जाएगा, ब्राइट हो जाएगा, स्किन आपकी टाइट होगी, जवान होगी, सिर्फ fitkari के इस्तेमाल से। अस्सलाम वालेकुम, welcome to Rakhi home tips. आपने एक fitkari का पीस जो है वो ले लेना है। ये आपको पंसार की शॉप से आसानी से जो है वो पाँच से दस रुपए में काफ़ी ज़्यादा जो है वो मिल जाएगी। इसको आपने पाउडर बनाकर तैयार करना है। आप इस तरह से सिलवट्टे में भी पीस कर इसका पाउडर जो है वो बना सकती हैं या फिर आप मिक्सी जार में भी इसका पीस कर पाउडर तैयार कर लें। और इस पाउडर को आप महीनों स्टोर करके भी किसी एयर टाइट कंटेनर में रख सकती हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो चलें इसे हम निकाल लेते हैं एक अलग से बॉल में। ये एक anti aging और एंटीसेप्टिक प्रोडक्ट है जो कि हमारी स्किन के ऊपर से छाइयों को, दाग धब्बों को और anti aging के जो साइन हैं उन्हें ख़त्म करने में बहुत मुफीद है। अगली चीज़ मैं जो इसे बनाने के लिए तैयार कर रही हूँ वो इसमें जो मैं शामिल करूँगी वो है अंडे की सफ़ेदी। अंडा क्या करता है, चेहरे के ऊपर से दाग धब्बों को ख़त्म करता है, स्याह दाग धब्बे हैं, छाइयाँ हैं, रंग को गोरा करता है, ब्राइट करता है। मुझे यहाँ पर सिर्फ एक चम्मच अंडे की सफ़ेदी चाहिए, इसे मैं अलग कर लूँगी। आपको जैसे भी आसान लगे आपने अंडे की सफ़ेदी को अलग कर लेना है। मैंने यहाँ पर एक चम्मच अंडे की सफ़ेदी ले ली। अब इसमें थोड़ा सा मैं fitkari का पाउडर जो है वो शामिल कर दूँगी। और अगली चीज़ जो इसमें मैं शामिल करूँगी वो है ग्लिसरीन। ग्लिसरीन आपकी स्किन को जो है वो क्लियर करती है, मॉइस्चराइज़ करती है, आपके चेहरे को हाइड्रेट रखती है। ये आपने एक चम्मच भरकर शामिल करनी है। ये आपको मेडिकल शॉप से जो है वो आसानी से मिल जाएंगी। और इसमें हम थोड़े से चंद एक ड्रॉप जो है वो रोगने बादाम के शामिल कर देंगे। तमाम चीज़ों को आपने अच्छी तरह से कांटे की मदद से मिक्स कर लें या फिर हैंड बीटर की मदद से। ये एक क्रीमी सा अमेज़ा जो है वो आपके पास बनकर तैयार हो जाएगा। यहाँ तक अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ गई है तो इसे लाइक भी करें, शेयर भी करें। चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। नीचे दिए गए बेल आइकन के बटन पर क्लिक करके ऑल पर डन करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके।
तो जी अब बात कर लेते हैं इसे हमने कैसे अप्लाई करना है। इसे आपने अपने हाथों पर, चेहरे पर, गर्दन पर जो है वो लगाना है ब्रश की मदद से और 15 से 20 मिनट आपने इसे ड्राई होने देना है। हफ्ते में दो बार इस रेमेडी का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके चेहरे पर, हाथों पर झुर्रियाँ हैं, छाइयाँ हैं, आंखों के नीचे स्याह दाग धब्बे हैं, फाइन लाइन है, सब मिनटों में गायब हो जाएंगी। रंग आपका गोरा हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। मुझे इजाज़त दें, अपना ख्याल रखें। खुदा हाफ़िज़।